तो स्वागत है आप सभी का Gyapan Academy के इस नए और लेटेस्ट वीडियो में। आज का ये जो वीडियो है ना, ये Urdu For Beginners यानी कि UFB का पार्ट 39 है। जी हाँ, उनतालीसवां पार्ट, और काफ़ी दिनों के बाद हम लोग आए हैं Urdu For Beginners के पार्ट 39 के साथ। इधर मैं काफ़ी टेंथ और ट्वेल्थ में बिजी भी हो गई थी, तो फिलहाल अभी टाइम मिला है और मैं चाहती हूँ कि रेगुलर वीडियो अपलोड हो Urdu For Beginners का, ताकि जल्दी आप लोगों का ये सीरीज़ कंप्लीट हो जाए। क्योंकि अब ज़्यादा कुछ आप लोगों को पढ़ना नहीं है, जितना भी चीज़ें आप लोगों को सीखना था, पढ़ना था, समझना था, वो हर एक चीज़ बता चुकी हूँ, पढ़ा चुकी हूँ। समझिए कि आप लोग 95% उर्दू सीख चुके हैं, 5% और बचा हुआ है। UFB के पार्ट 39 यानी कि आज के इस वीडियो में आप लोग past_perfect_tense और past perfect continuous tense से बने सेंटेंसेस को उर्दू में लिखना और पढ़ना सीख जाएंगे। यानी कि आज के इस वीडियो में समझिए कि पास्ट टेंस कंप्लीट, उसके बाद से फ्यूचर टेंस पढ़ना है, वो मैं आप लोग को अगले पार्ट में बता दूँगी, और फिर एक दो पैराग्राफ को हिंदी से उर्दू में लिखना बता दूंगी, और फिर उर्दू उर्दू में अगर कोई पैराग्राफ लिखा हुआ है, कहानी वगैरह, ऐसे वगैरह किस तरह पढ़ा जाता है, ये मैं आप लोगों को बता दूंगी। तो समझिए कि बहुत जल्द आप लोगों का Urdu For Beginners का सीरीज़ कंप्लीट होने वाला है, ख़त्म होने वाला है, और इसीलिए मैं चाहती हूँ कि Urduforbegginers का रेगुलर वीडियो अपलोड हो। तो मेरी कोशिश यही रहेगी कि बहुत जल्द कंप्लीट कर दिया जाए, और मतलब समझिए कि 39 आज के इस वीडियो में कंप्लीट हो गया, अगले वीडियो में 40। अब देखिए कितना पार्ट तक चले, लेकिन समझिए कि बहुत जल्द कंप्लीट होने वाला है Urduforbegginers का ये सीरीज़। तो कैसे लिखना है चलिए अब फटाफट बता देते हैं। और वीडियो को स्टार्ट करने से पहले आप लोग वीडियो को लाइक ज़रूर कर दें, शेयर ज़रूर करें जितना ज़्यादा हो सके। चैनल पर अगर आप लोग नए नए आए हुए हैं, मेरे वीडियो को पहली बार देख रहे हैं, तो चैनल को Subscribe करके नोटिफिकेशन बेल ज़रूर दबा लीजिएगा, ताकि जब भी वीडियो अपलोड हो नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुँचे। So now without any delay let's go to start. इसमें दोनों तरह के सेंटेंस है, यानी कि पास्ट परफेक्ट और past perfect continuous tense, दोनों टेंस के सेंटेंसेस है, दोनों मैं मिक्स करती हूँ। और फिर सवालिया जुमला भी है, यानी कि जिस जुमले में, जिस सेंटेंस में सवाल हो, जैसे कि देखिए यहाँ पर मैं लिखी भी हूँ क्वेश्चन, तुम क्यों भाग गए थे, तो इसमें सवाल है ना। यहाँ पर देखिए वो कितने दिनों से पढ़ने नहीं आ रहा था, सवाल है। तो इस तरह के सेंटेंस को मैं आप लोगों को बता ही चुकी हूँ, सवालिया जुमला कहते हैं। और आप लोगों को पता होगा क्योंकि हम लोग पास्ट टेंस पढ़ रहे हैं तो लास्ट में क्या आता है, था थे थी आता है पास्ट टेंस में, था थे थी, और एक ये वाला थे आता है ऊपर बिंदु वाला, ठीक है। तो इस तरह के इसको किस तरह लिखा जाता है उर्दू में, ये भी मैं आप लोगों को इसके पहले वाले पार्ट में बता चुकी हूँ। था को उर्दू में इस तरह से लिखा जाता है, ठीक है, थे को उर्दू में इस तरह से लिखा जाता है, थी को उर्दू में इस तरह से लिखा जाता है, और ये वाला जो थे है ना, इसको उर्दू में इस तरह से लिखा जाता है, ठीक है। तो इतना आप लोगों को पता है तो आसानी से ये सभी सेंटेंस आप लोग बता बना सकते हैं, खुद से उर्दू में लिख सकते हैं, ठीक है। चलिए सबसे पहला सेंटेंस मैं लिख कर बताती हूँ कैसे लिखा जाएगा उर्दू में। सबसे पहला जो जुमला है सेंटेंस, वो है तुम लोग जा चुके थे। तो सबसे पहला शब्द क्या है इस सेंटेंस का? सबसे पहला शब्द लफ्ज़ है तुम। तुम को लिख दीजिए फटाफट। तुम लिखना भी मैं आप लोगों को बताई हूँ। देखिए मैं आप लोगों को ये भी बताई हूँ कि हिंदी को जो है ना बाएं से दाएं की तरफ पढ़ा जाता है और लिखा जाता है, लेकिन उर्दू को दाएं से बाएं की तरफ लिखा जाता है और पढ़ा जाता है। तो भले ही यहाँ पर तुम लिखा है, लेकिन अगर उर्दू में तुम लिखना है तो दाएं की तरफ, दाएं हाथ की तरफ से स्टार्ट करेंगे लिखना। तो तुम सबसे पहले लिखिए तुम। तुम लिखना मैं बताई हूँ इस तरह से लिखा जाता है। ये हो गया तुम, ते के ऊपर पेश जुड़कर तू और मीम से माँ तुम हो गया, क्योंकि यहाँ पर छोटा वाला ऊ है और किसी भी अक्षर को छोटा वाला ऊ की मात्रा में बदलने के लिए ऊपर पेश लगा देते हैं, तो ते के ऊपर पेश लग गया है। मान पेश लिखा नहीं गया, मन में मानेंगे हम लोग, तो ते के ऊपर पेश मानकर हम लोग तू समझ लिए और मीम से माँ हो गया, तो तुम। देखिए उर्दू में ज़बर ज़ेर पेश नहीं लिखा जाता है, ये मैं आप लोगों को बार बार बताई हूँ, इसीलिए इस ते के ऊपर पेश नहीं लिखा गया है, हाइड कर दिया गया है, छुपा दिया गया है, मन में माना जाएगा। तो ये हो गया तुम। और उसके बाद से लोग, लाम के ऊपर पेश मानकर वाव जोड़ दिए। देखिए ये लाम के ऊपर पेश मानकर वाव जोड़ दिए तो ये हो गया लो और ग, ग को उर्दू में कहते हैं गाफ, तो ये हो गया लोग, ठीक है, तुम लोग। जा, जा लिखना तो आसान है, जा को उर्दू में कहते हैं जीम, ठीक है, ये जिम का आधा भाग में ले ली और इसी जिम में अलिफ जोड़ दीजिए, जिम में अलिफ जुड़कर जा, तो तुम लोग जा चुके। चौ को उर्दू में कहते हैं चे, इस तरह से चे लिखा जाता है, समझिए कि रुकिए मैं आप लोग को बता रही हूँ, इस तरह से चे लिखा जाता है, बस चे का आधा भाग इस तरह उठा लेना है, यहाँ पर ये चे का आधा भाग हो गया, चे से च हो गया, लेकिन यहाँ पर क्या है चू, और छोटा वाला ऊ की मात्रा है ना, तो इस चे के ऊपर पेश मान लेंगे तो ये क्या पढ़ा जाएगा, चू पढ़ा जाएगा, छोटा वाला ऊ पढ़ा जाएगा, ठीक है। तो चे के ऊपर पेश मान लिए तो चू हो गया। और के, कौ को उर्दू में कहते हैं काफ, काफ का आधा भाग लिख दिए और इसी काफ के नीचे ज़ेर मानकर इसमें बड़ी ये जोड़ दिए तो ये हो गया के, चुके, तो तुम लोग जा चुके। जो लोग, जो लोग यहाँ पर मैं आप लोगों को बता देना चाहती हूँ, जो लोग अगर डायरेक्ट पार्ट 39 देख रहे हैं, पिछला वाला पार्ट नहीं देखे हैं, पार्ट 38, पार्ट 36, 7, 35, इस तरह इसका पहला वाला पार्ट नहीं देखे हैं, तो हो सकता है कि आप लोगों को समझ में नहीं आए जो अभी मैं बता रही हूँ। तो इसीलिए ज़रूरी है कि आप इसका पहला वाला पार्ट देख लें और तब देखेंगे ना, मतलब ये 39 में जितना भी सेंटेंस मैं उर्दू में लिखवा रही हूँ और मतलब लिख रही हूँ उर्दू में, ये आप लोगों को और बेहतर तरीके से समझ में आएगा, ठीक है। और ये लास्ट में बच गया थे, तो यहाँ पर थे लिख दीजिए। अभी मैं आप लोगों को बताई थे किस तरह से लिखा जाता है, इस तरीके से लिखा जाता है थे। तो ये हो गया तुम लोग जा चुके थे, कितना आसानी से हम लोग लिखिए, इसका ये हो गया, ठीक है। ये दूसरा सेंटेंस है मैं वहाँ नहीं गया था, तो इसका जो सबसे पहला लफ्ज़ है मैं, इसको लिखते हैं हम लोग। मैं किस तरह से लिखा जाता है आप लोगों को बताई भी हूँ, फटाफट लिख दीजिए। अब देखिए मेरे लिखने से पहले आप लोग खुद से ही लिखें, वीडियो को पॉज कर दें, कॉपी कलम लेकर बैठें और जो भी सेंटेंस लिखा हुआ है हिंदी में इसको उर्दू में सबसे पहले आप लोग लिख लें कॉपी पर, और तब मैं जब लिख रही हूँ ना तो मिलाए कि आप लोग सही लिखे थे कि नहीं। अब वहाँ, वहाँ किस तरह से लिखा जाता है, वाव से वाव और हा है ना, ये हो गया हे, और हे में अलिफ जुड़कर ये हो गया हा, वह हा। लेकिन ऊपर देखिए चांद वाला ना है ना, तो इसके लिए यहाँ पर नून गुन्ना का यूज़ करेंगे, तो ये हो गया हे में अलिफ जुड़कर हा और नून गुन्ना से ऊपर चांद वाला ना, तो वह हाँ। अब इसको क्या पढ़ा जाएगा, वहाँ। मैं वहाँ नहीं, नहीं भी लिखना मैं आप लोगों को बताई हूँ, इस तरह से लिखा जाता है नहीं, नून से ना, हे के नीचे ज़ेर और छोटी ए जुड़कर ही, और ये जो नून गुन्ना है ये वाले बिंदु वाले नौ के लिए है, ठीक है। तो हे के नीचे ज़ेर और छोटी जुड़कर ये वाला ही हो गया है, और ऊपर बिंदु वाले नौ के लिए ये फिर नून गुन्ना, तो नहीं, ठीक है। उसके बाद से गया, गाफ का आधा भाग ले लीजिए तो ये हो गया ग, और इसी में ये जोड़कर ये से तो या हो गया, लेकिन यहाँ पर क्या है, या है, तो इसी ये में अलिफ जोड़ दीजिए, तो ये में अलिफ जोड़कर या, तो ग या गया, मैं वहाँ नहीं गया। और था, था लिखना तो बहुत ही ज़्यादा आसान है, ये हो गया था, कितना आसानी से लिख दिए। अब आप लोग मिला लीजिए कि सही सोचे थे कि नहीं, या फिर सही कॉपी पर लिखे थे कि नहीं, मिला लीजिए। मैं वहाँ नहीं गया था, अगर आप लोग ऐसे इसी तरह लिखे थे तो बिल्कुल सही लिखे हैं, सही टिक कर दीजिए, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। अगला सेंटेंस है तुम क्यों भाग गए थे। ये भी लिखना आसान है, तुम तो बहुत ही ज़्यादा लिखना आसान है, लिखा जाए यहाँ पर तुम, ठीक है, ये हो गया तुम। क्यों, क्यों आधा क, आधा काफ से आधा क हो गया, और य, य को उर्दू में कहते हैं ये, ठीक है, ये हो गया ये से या, लेकिन यहाँ पर क्या है यो, यो, तो ये के ऊपर पेश मानकर इसमें वाव जोड़ दिए तो ये हो गया यो, लेकिन यहाँ पर देखिए ऊपर बिंदु वाला ना है ना, ऊपर बिंदु वाला ना है तो यहाँ पर नून गुन्ना दे देंगे, तो ये हो गया क्यों, तुम क्यों, तुम क्यों। और भाग, भ को इस तरह से लिखा जाता है, ये हो गया भ, इसमें अलिफ जोड़ देंगे तो भा, और ग, ग ये हो गया गाफ से ग, तो भा और ग भाग, तुम क्यों भाग। और गए, गए लिखना भी मैं आप लोगों को बताई हूँ, ये हो गया गाफ से ग और बड़ी ये से ए, तो गए, ठीक है। और उसके बाद से थे, यहाँ पर थे लिख दीजिए, ठीक है, ये हो गया कितना आसानी से। तुम क्यों भाग गए थे, क्वेश्चन मार्क रहेगा यहाँ पर। उर्दू में उल्टा क्वेश्चन मार्क दिया जाता है इस तरह, हिंदी में इस तरह से क्वेश्चन मार्क, उर्दू में उल्टा इस तरह से क्वेश्चन मार्क, ठीक है। तो तुम क्यों भाग गए थे, देखिए गए, गए इस तरह से लिखा जाता है, याद कर लीजिएगा। कोई कोई ऐसा वर्ड होता है ना जिसको उर्दू में याद ही कर लेना आसान होता है, जैसे कि मैं, तुम, क्यों, ठीक है, था, थे, थी, इसको और फिर गए, इसको याद ही कर लेना है आप लोगों को, ताकि कहीं पर भी लिखा रहे डायरेक्ट समझ में आ जाए कि हाँ ये गए लिखा है, ये गया लिखा है, ये चुके लिखा है, था, थे, थी है, डायरेक्ट समझ में आ जाएगा अगर आप लोग याद कर लेते हैं तो। अब देखिए अगला है, वे लोग गलत, गलत, ग के नीचे बिंदु रहेगा, ठीक है, वे लोग गलत जगह पहुंच गए थे, ठीक है। तो वे लोग लिखिए, वे लोग, और थोड़ा इतना दूर में है ना, तो इतना दूर यहाँ से मैं लिखती हूँ, ठीक है। ये हो गया वह, वाव से वह और हे से वह, और लोग, ये हो गया लोग, ठीक है, वह लोग, इसको वे लोग भी पढ़ सकते हैं और वह लोग भी पढ़ सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। तो ये वे लोग हो गया, वे लोग, ठीक है। और गलत, गलत देखिए नीचे बिंदु वाला ग है ना, तो इस ग को उर्दू में गैन कहते हैं, तो यहाँ पर लिख दीजिए गैन, आधा गैन लिखी हूँ क्योंकि जोड़ना है ना, ल भी जोड़ना है, ल को उर्दू में कहते हैं लाम, तो इसी गैन में लाम जोड़ दीजिए तो ग ल, और उसके बाद से त, त को उर्दू में कहते हैं तो, ते से भी तो होता है, लेकिन यहाँ पर तो का यूज़ करेंगे तो गलत, ये हो गया गलत, वह लोग गलत जगह, ज को उर्दू में कहते हैं जीम, ठीक है, आधा जीम से ज हो गया और इसी ज में ग जोड़ देंगे। ग को उर्दू में क्या कहते हैं? गाफ, गाफ का आधा भाग इसी जिम के आधे भाग में जोड़ दीजिए तो ज ग हो गया। और ह, ह को इस तरह से लिखा जाता है और मैं आप लोग को बताई हूँ ह किसी दूसरे अक्षर में जुड़ती है तो अपना शकल चेंज करके इस तरह से रूप ले लेती है। तो देखिए ये जो ह है ये अपना शकल चेंज करके इस तरह अपना शकल बना ली, इस तरह, ठीक है। तो याद रखिएगा ये हो गया हे से ह, ठीक है। तो ज ग ह जगह, ठीक है। प, ये हो गया प, क्योंकि पे से प होता है, इसका मैं ये पे से प होता है, इसी का मैं आधा भाग ये वाला उठा ली हूँ यहाँ पर ऐसे, ठीक है, प। और उसके बाद से हु, ह को इस तरह से लिखा जाता है, ह इस तरह से लिखा जाता है, लेकिन किसी दूसरे अक्षर में जुड़ती है ह तो अपना शकल चेंज करके इस तरह बना लेती है, या तो ये अपना शकल चेंज करके इस तरह से बनाएगी, इस तरह से, नहीं तो इस तरह से बनाएगी। तो ये वाला जो शकल है यहाँ पर बनाएगी और ये वाला जो शकल है यहाँ पर चली गई बनाकर, ठीक है। हे, इसका दो रूप होता है, समझिए कि हे का किसी दूसरे अक्षर में जुड़ती है तो, तो ये हो गया हे और ये भी है, इसको भी हे पढ़ा जाएगा। तो पे से प और ये हो गया ह, ठीक है, ये ह हो गया। लेकिन यहाँ पर क्या है, हु है, छोटा वाला हु, तो इस हे के ऊपर पेश मान लेंगे तो छोटा वाला हु हो जाएगा, तो पेश मान लेते हैं, हु हो गया। लेकिन यहाँ पर देखिए ऊपर चांद वाला ना है ना, तो इसके लिए अब देखिए ये जो चांद वाला ना है ये लास्ट में होता तो नून गुन्ना का यूज़ करते हैं। जैसे कि देखिए यहाँ पर वहाँ में, वहाँ में लास्ट में चांद वाला ना था तो वहाँ में लास्ट में नून गुन्ना का यूज़ किए थे। लेकिन देखिए इस पहुँच में, इस शब्द में ये जो चांद वाला ना है ये लास्ट में नहीं है। अगर यहाँ पर रहता तो हम लोग चांद वाला ना का यूज़ करते हैं, चांद वाला ना का यूज़ करते बोल रही हूँ, चांद वाला नहीं नून गुन्ना का। अगर ये चांद वाला ना जो है अगर लास्ट में रहता तो हम लोग यहाँ पर नून गुन्ना का यूज़ करते हैं। लेकिन ये जो चांद वाला ना है ना, ये ह और च के बीच में है, यानी कि शब्द के बीच में चांद वाला ना है, तो यहाँ पर नून गुन्ना का यूज़ ना करके हम लोग नून ज़ाहिरा का यूज़ करेंगे, यानी कि जो नून साफ साफ लिखा जाता है जिसमें नुक्ता रहता है जिस नून में, वो वाला नून का यूज़ करेंगे, यानी कि डायरेक्ट यहाँ पर हम लोग नून यूज़ करेंगे, ठीक है। नून से चांद वाला ना हो गया और उसके बाद से च, इसी में चे जोड़ दीजिए, चे से च हो गया। तो देखिए ध्यान से इसको समझिए, पे से प, हे के ऊपर पेश माने थे तो हु, और इस नून से ऊपर चांद वाला नौ और चे से च, तो प हूँ, क्योंकि ये चांद वाला नौ भी तो पढ़ना है ना, तो प हूँ और च, पहुँच, ठीक है। वह लोग गलत जगह पहुँच और गए। गए लिखना मैं आप लोगों को अभी बताई थी, देखिए यहाँ पर भी गए लिखा, यहाँ पर भी गए लिखा है, गए इस तरह से लिखा जाता है। दोबारा यहाँ पर लिख दीजिए, वे लोग पहुँच गए और उसके बाद से थे, थे, देखिए यहाँ पर थे नहीं है, ये वाला थे नहीं है, अगर ये वाला थे रहता यहाँ पर तो इस तरह उर्दू में लिखते, लेकिन देखिए इस ये जो थे है इसके ऊपर क्या है, बिंदु है, तो इसको हम लोग उर्दू में कैसे लिखेंगे, अभी बताई थी ना स्टार्टिंग में ही, इस तरह से लिखा जाता है, ठीक है, तो ये हो गया थे, तो वह लोग गलत जगह पर पहुंच गए थे, या फिर आप कह सकते हैं कि वे लोग गलत जगह पर पहुंच गए थे। वह लोग भी पढ़ सकते हैं, वे लोग भी पढ़ सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। ठीक है, I hope आप लोगों को समझ में आया होगा और आप लोग सही लिखे भी होंगे कॉपी पर। लिखते चलना है, मेरे लिखने से पहले आप लोग खुद उर्दू में लिखते चलिएगा। ठीक है, झूला कहाँ लगा था, तो झूला कहाँ लगा था ये सवालिया जुमला है। सबसे पहले झूला लिखिए, झूला लिखना आसान है। झ को उर्दू में किस तरह से लिखा जाता है, इतना दूर में हट जाएगा ना, हाँ हट जाएगा। ये देखिए, ये हो गया झ, ठीक है, झ हो गया, लेकिन यहाँ पर क्या है झू, और इस झू में बड़ा वाला ऊ की मात्रा है, ठीक है ना। तो इस झ को बड़ा वाला ऊ यानी कि झू की मात्रा में बदलने के लिए क्या करेंगे, इस झ के ऊपर पेश मानकर वाव जोड़ देंगे, तो ये हो गया झू। और उसके बाद से ला है, ला को उर्दू में कहते हैं लाम, ये आधा लाम से ला और इसी में अलिफ जोड़ दीजिए तो ला हो गया, झू और ला, झूला। कहाँ, तो काफ से क, ठीक है, ये काफ से क हो गया और इसी में ये हे जोड़ दिए, ठीक है, हे से ह और इसी हे में अलिफ जोड़ देंगे तो हा हो जाएगा, क और हा। लेकिन यहाँ पर ये सिर्फ कहा हो गया, लेकिन यहाँ पर क्या है, कहाँ है, यानी कि ऊपर चांद वाला ना है, लास्ट में चांद वाला ना है, तो क्या हम लोग यहाँ पर नून गुन्ना का यूज़ करेंगे? तो जी हाँ, हम लोग यहाँ पर नून गुन्ना का यूज़ करेंगे क्योंकि लास्ट में है चांद वाला ना, ठीक है। तो ये हो गया कहाँ, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, लगा, लाम से ला होता है, ये हो गया लाम से ला, और ग, गा है ना, तो सबसे पहले ग लिखिए यहाँ पर, ठीक है। तो ये हो गया ग, आधा गाफ से ग और ये लाम से ल, लाम से ल और ये ग, और इसी ग में अलिफ जोड़ दीजिए इस तरह, तो ये हो जाएगा गा, गाफ में अलिफ जोड़कर गा, तो लगा, झूला कहाँ लगा और था, था ये हो गया, था में अलिफ जोड़ दिए था, तो झूला कहाँ लगा था। कितना आसानी से लिख लिए, I hope आप लोग इसी तरह लिखे होंगे, बिल्कुल सही लिखे हैं, सही टिक कर दीजिए। अगला सेंटेंस देखिए, वे लोग दो सालों से वहाँ रह रहे थे, तो इसको कैसे लिखेंगे? वे लोग लिखना आसान है, देखिए यहाँ पर भी वे लोग लिखे थे, तो मैं लिख दे रही हूँ यहाँ पर, इतना दूर में तो अट ही जाएगा, चलिए यहाँ पर मैं लिख रही हूँ वे लोग, ठीक है, ये लोग वे लोग हो गया, और दो यहाँ पर अगर मैं इसको हिंदी में लिखूँ तो दो इस तरह से लिखा जाएगा, लिखा जाएगा ना, तो द को उर्दू में कहते हैं दाल, और दाल के ऊपर पेश मानकर वाव जोड़ दिए तो ये हो गया दो, तो वे लोग दो हो गया। सालो, सीन में अलिफ जोड़कर ये हो गया सा, और लाम के ऊपर पेश मानकर वाव जोड़ दिए तो लो, वह लोग दो सालों, लेकिन सालों के ऊपर क्या है, सालों के ऊपर बिंदु वाला लास्ट में ही देखिए ना है ना, तो इसके लिए नून ज़ाहिरा का यूज़ करेंगे, जी नहीं, नून गुन्ना का यूज़ करेंगे यहाँ पर, जिसके बीच में नुक्ता नहीं रहता है। तो ये हो गया वह लोग दो सालों से, सीन के नीचे ज़ेर मानकर बड़ी ये जोड़ दिए तो ये हो गया से, और वहाँ वाव से वह, वहाँ लिखे थे ना हम लोग, यहाँ ये लिखा गया है वहाँ, तो बिल्कुल इसी तरह वहाँ यहाँ पर लिख दीजिए, ठीक है। और रह, ये हो गया रह, लग रहा है अटेगा नहीं, हाँ ठीक देखती हूँ मैं, रह, रे से रह और हे से ह, रह हो गया, और रहे, ठीक है, रे से रह और ये हो गया हे के नीचे ज़ेर मानकर बड़ी जोड़ दिए तो हे, र हे, रहे। और ये वाला जो थे है ना, थे ऊपर बिंदु वाला ना है तो थे इस तरह से लिखेंगे, तो यहीं पर मैं लिख दे रही हूँ थे, आप लोग जूम कर कर एक बार देख लीजिएगा, ठीक है। ये मैं लिख रही हूँ तो इधर का मिटक जा रहा है, चलिए ये लिखा गया। वह लोग, वह लोग दो सालों से वहाँ रह रहे थे, वह लोग दो सालों से वहाँ रह रहे थे, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। मैं बचपन से यह काम करते आ रहा था। मैं लिखिए सबसे पहले, इसको और दूर से लिखना पड़ेगा, मैं, ठीक है, यहाँ पर मैं लिखती हूँ मैं, आई होप आप लोगों को दिख भी रहा होगा। मैं, बचपन, बचपन भी लिखना आसान है। देखिए ये हो गया बे, बे इस तरह से लिखा जाता है, बे का आधा भाग जो है ना यहाँ पर मैं लिख दी हूँ, तो बे से ब हो गया। फिर क्या है, देखिए च है, च को उर्दू में कहते हैं चे, चे इस तरह से लिखा जाता है, इसका आधा भाग उठा लिए इस तरह, ये आधा भाग उठा लिया गया है यहाँ पर, तो ये हो गया चे से च, तो ब च। और देखिए प, प को उर्दू में कहते हैं पे, ये पे का आधा भाग मैं लिख दी तो प। और देखिए न है, न को उर्दू में कहते हैं नून, तो यहाँ पर नून चिपका दीजिए, तो प और न, ब च प न, बचपन, मैं बचपन। अब देखिए से, से लिखना आसान है, सीन के नीचे ज़ेर मानकर बड़ी जोड़ दिए तो ये हो गया से। और उसके बाद से यह, यह कैसे लिखा जाएगा, देखिए ये हो गया ये, ये से यह, ये से आप लोग जूम कर लीजिएगा, ये हो गया ये से य, और फिर ह है, ह को उर्दू में किस तरह से लिखा जाता है, ह को उर्दू में इस तरह से लिखा जाता है, लेकिन ये किसी दूसरे अक्षर में जुड़ती है तो या तो अपना शकल जो है इस तरह से बनाएगी, नहीं तो इस तरह से बनाएगी। तो यहाँ पर जो है ना, इस ये में जब ये हे जुड़ेगा तो ये अपना शकल जो है इस तरह से बना लेगी, ये वाला अपना शकल इसी में जाकर जुड़ जाएगी, तो ये से या और हे से ह, यह हो गया, ठीक है। आई होप आप लोगों को समझ में आ रहा होगा। तो ये हो गया यह। और काम, काफ आप लोग जानते हैं, काफ से क होता है, ये हो गया काफ से क, और इसी में अलिफ जोड़ दीजिए तो का, काफ में अलिफ जुड़कर का। और देखिए मीम है, म को उर्दू में क्या कहते हैं, मीम, यहाँ पर ये हो गया मीम, तो का और म, काम करते, काफ से क होता है, ठीक है, रे से र होता है, कर हो गया। और ते, ते, ये ते से त होता है, इसी ते के नीचे ज़ेर मानकर बड़ी जोड़ दिए तो ते हो गया, तो कर और ते, करते, काम करते। आ, अलिफ से अ होता है और इसी के ऊपर मत जोड़ देंगे तो ये क्या हो जाएगा, आ, क्या पढ़ा जाएगा, आ। तो मैं बचपन से यह काम करते आ, और उसके बाद से रहा, रे से रहा, और ये हो गया हे, हे में अलिफ जोड़ देंगे तो हे में अलिफ जोड़कर हा, तो रहा, आ रहा, और था, ये हो गया था। कितना आसान है लिखना।
मैं बचपन से यह काम करते आ रहा था। अगर इस तरह का सेंटेंस कहीं पर भी लिखा हुआ दिखाई दे तो क्या आप लोग नहीं पढ़ सकते हैं? बिल्कुल पढ़ सकते हैं। अब कहीं पर भी उर्दू का सेंटेंस, जैसा कि मैं आप लोगों को बोली भी हूँ कि आप लोग अपने पास कोई भी उर्दू का बुक रखिए और उसको पढ़ पढ़ कर प्रैक्टिस कीजिए। तो I hope आप लोग रखे होंगे। कोई भी आप अगर ऑफलाइन अवेलेबल नहीं हो रहा है, आप लोगों के पास कोई उर्दू का बुक नहीं है तो न्यूज़पेपर ले लेना, नहीं तो ऑनलाइन कोई भी मतलब टेंथ और ट्वेल्थ क्लास का गूगल से एक पैराग्राफ कोई भी सर्च कर सकते हैं। कुछ भी मतलब उर्दू लिखा हुआ कुछ भी होना चाहिए, बस पढ़कर प्रैक्टिस करने के लिए कुछ भी उर्दू लिखा हुआ रहे आप लोग उसको पढ़कर प्रैक्टिस करें, ठीक है ना। तो इस तरह का कहीं भी सेंटेंस दिखाई दे आप लोग आसानी से पढ़ सकते हैं, नो डाउट। चलिए आगे बढ़ते हैं। वह कितने दिनों से पढ़ने नहीं आ रहा था, तो वह वह लिखना तो बहुत ही ज़्यादा आसान है। वाव से वह और हे से हाँ, ये हो गया वह। और कितने, आप लोग जूम कर लीजिएगा, मैं बार बार बोल रही हूँ क्योंकि थोड़ा मैं छोटा भी लिख रही हूँ ताकि अट जाए और प्लस धुंधला भी आप लोगों को दिखाई दे रहा होगा, तो क्वालिटी बढ़ा लीजिएगा और जूम कर लीजिएगा, ठीक है। तो वो हो गया वह। और कितने, काफ से क होता है तो यहाँ पर काफ लिख दिए, आधा काफ से क, और काफ के नीचे जैसे ही ज़ेर मानेंगे तो की पढ़ा जाएगा, क्योंकि इस काफ में क्या है, छोटी वाली ई की मात्रा है, ठीक है। तो छोटी वाली ई की मात्रा में बदलने के लिए सिर्फ नीचे ज़ेर लगा दिया जाता है, तो इस काफ के नीचे ज़ेर मान लेंगे तो की हो गया। और त, त को उर्दू में कहते हैं ते, तो ते का आधा भाग लिख दिए तो ते से त हो गया। और नून, यहाँ पर देखिए ने है ना, तो नौ को उर्दू में कहते हैं नून, नून के नीचे ज़ेर मानकर इसमें बड़ी ये जोड़ दिए तो ये हो गया ने, नून के नीचे ज़ेर मानकर बड़ी ये जोड़ दिए तो ये हो गया ने। तो की त ने, कितने, वह कितने दिनों, दिनों है ना, तो दाल से द होता है। और ध्यान दीजिए इस दा द में क्या है, छोटी वाली ई की मात्रा है, तो छोटी वाली ई की मात्रा में बदलने के लिए सिर्फ उस अक्षर के नीचे ज़ेर लगा देते हैं। तो ये दाल से तो द हो गया, इसको छोटी वाली दी बनाने के लिए इस दाल के नीचे सिर्फ ज़ेर मान लेंगे, तो दाल के नीचे ज़ेर मान लिए तो दी हो गया। उसके बाद से नो, नौ को उर्दू में कहते हैं नून, ठीक है, इस नून के ऊपर पेश मानकर वाव जोड़ दिए तो ये हो गया नो। लेकिन ध्यान दीजिए यहाँ पर ज़रा गौर कीजिए, इस नो के ऊपर क्या है, देखिए दिनों में ऊपर बिंदु वाला न है, तो इस लास्ट में देखिए लास्ट में ऊपर बिंदु वाला न है, तो अगर लास्ट में बिंदु वाला न रहता है तो हम लोग कौन से नून का यूज़ करते हैं, नून गुन्ना का यूज़ करते हैं। तो यहाँ पर लिख दीजिए नून गुन्ना, तो ये हो गया क्या, नून गुन्ना, दी और नो, दिनों, वह कितने दिनों। अब ज़रा मैं इसको मिटा कर अच्छा से लिख दे रही हूँ क्योंकि ये दिखाई थोड़ा अच्छा से नहीं दे रहा है, खूबसूरत भी दिखाई देना चाहिए। ये हो गया बहुत ही अच्छे तरीके से दिनों, वह कितने दिनों, दाल के नीचे ज़ेर जुड़कर दी और नून के ऊपर पेश और वाव जुड़कर नो और नून गुन्ना से ऊपर बिंदु वाला ना, तो वह कितने दिनों। I hope आप लोगों को समझ में आ रहा है। और से, से लिखना बहुत ही ज़्यादा आसान है, ये हो गया से। बाहर से थोड़ी सी नॉइजिंग आ रही है, आवाज़ें आ रही है, इसको इग्नोर करते चलना है, यहाँ पर फोकस करना है आप लोगों को ताकि आप लोग बहुत जल्द सीख जाएँ। बस आप लोग समझिए कि 95% सीख चुके हैं, 5% और बचा हुआ है। अगर यहाँ पर फेल हो गए, अगर मेहनत नहीं किए तो फिर ज़िंदगी भर कभी भी नहीं सीख पाएंगे, ज़िंदगी भर नहीं सीख पाएंगे। यहीं पर थोड़ा सा और 5% मेहनत करना है, मेहनत कर देंगे तो हमेशा के लिए उर्दू सीख जाएंगे। और यहीं पर अगर आप लोग ढिल्ला पर गए, फेल हो गए, तो फिर आप लोग कभी भी नहीं सीख सकते हैं, ठीक है। देखिए आगे बढ़ते हैं, पढ़ने, वह कितने दिनों से पढ़ने, तो अब यहाँ पर क्या लिखना है, पढ़ने, पे से प, और ये हो गया अड़े, ठीक है, पे से प ड़, लेकिन यहाँ पर क्या है ढ, रे से ड़ और ड़े में एच यानी कि ये वाला हे जोड़ देते हैं ना, तो ये हो गया, पढ़ा जाता है ढ, तो प ढ, और इसी में नून जोड़ दीजिए, नून के नीचे ज़ेर मानकर बड़ी ये जोड़ दीजिए तो ये पढ़ा जाएगा ने, प ढ ने, पढ़ने, ठीक है, प और ढ, यहाँ पर ढ है ना, तो देखिए ड़े के ड़े में हे जोड़ दिया गया यानी कि एच जोड़ दिया गया है तो ढ हो गया है, और नून के नीचे ज़ेर मानकर यहाँ पर बड़ी जोड़ दिया गया है तो ने हो गया है। तो पढ़ने, वह कितने दिनों से पढ़ने नहीं, तो यहाँ पर ये हो गया नहीं, नहीं लिखना भी मैं आप लोगों को बताई हूँ, नहीं हो गया। और आ यहाँ पर भी हम लोग नहीं लिखे थे, ठीक है, यहाँ पर भी नहीं लिखे। दोबारा आ, देखिए अलिफ के ऊपर मत जोड़ेंगे तो आ हो जाएगा, रहा, रे से रा और हे में अलिफ जुड़कर हा और था, ये हो गया था, ठीक है। तो वह कितने दिनों से पढ़ने नहीं आ रहा था, आप इसको रही थी भी बना सकते हैं, वह कितने दिनों से पढ़ने नहीं आ रही थी, ये हो गया रही थी, ठीक है। और लेकिन यहाँ पर क्या है, रहा था है, तो यहाँ पर हम लोग रहा था ही रखेंगे, ठीक है, रहा था ही रहने देते हैं। वह कितने दिनों से पढ़ने नहीं आ रहा था, आप इसको रही थी भी बना सकते हैं। अब आप लोग को करना क्या है, लास्ट में मैं आप लोग को जो होमवर्क देती हूँ वही आप लोग को बनाना है। लास्ट में खुद से इसी तरह के हिंदी के सेंटेंसेस को लिखना है और उसको उर्दू में ट्रांसलेट करना है, मतलब उर्दू में लिख कर प्रैक्टिस करना है। आगे बढ़ते हैं, वह चार दिनों से अस्पताल क्यों आ रही थी, ठीक है, वह चार दिनों से अस्पताल क्यों आ रही थी, तो वह लिखिए सबसे पहले, वह लिख दिया गया, ठीक है। चार, चे से च होता है, चे का आधा भाग लिख दिए, च हो गया, और इसी चे में अलिफ जोड़ दिए, चा हो गया, और ये हो गया रे से रा। वह चार दिनों, दिनों यहाँ पर लिखा गया है ना, वह कितने दिनों था, तो ये दिनों लिखे थे, बस यही वाला दिनों यहीं पर है, तो यहाँ पर भी क्या लिखेंगे, इसी तरह दिनों लिखेंगे, वह कितने दिनों, ठीक है, यहाँ पर वह कितने दिनों था और यहाँ पर वह चार दिनों है, ठीक है, वह चार दिनों से, से बिल्कुल इसी तरह आप लोगों को लिख देना है, से, चार दिनों से अस्पताल। अब देखिए अ है, अ को उर्दू में क्या कहते हैं, अलिफ कहते हैं, लिख दिया जाए, अलिफ से अ हो गया। सौ है, सौ को उर्दू में सीन कहते हैं, यहाँ पर आधा सौ है तो यहाँ पर भी हम लोग क्या करेंगे, आधा सीन लिखेंगे। देखिए मैं आधा सीन लिख दी, पूरा सीन इस तरह से लिखा जाता है, बस इसको आधा मिटा दीजिए इस तरह, आधा वही मैं यहाँ पर लिख दी हूँ, ठीक है। तो अलिफ से अ, सीन से सौ, अस हो गया। प, प को उर्दू में पे कहते हैं, लिख दीजिए पे का आधा भाग यहाँ पर, पे से प हो गया। और ता, ता को उर्दू में कहते हैं ते, ठीक है, ते से ता, लेकिन इसमें अलिफ जोड़ना पड़ेगा तभी तो ता होगा ना, तो ये हो गया ते में अलिफ जुड़कर, एक मिनट, ये हो गया ता, ते में अलिफ जुड़कर ता। और ल, ल को उर्दू में क्या कहते हैं, ल को उर्दू में कहते हैं लाम, तो ये हो गया अस प ता ल, अस्पताल, ठीक है। क्यों, क्यों लिख दीजिए, क्यों, ये हो गया क्यों। और आ, आ लिखना तो बहुत ज़्यादा आसान है, अलिफ के ऊपर सिर्फ मत दे देना है, आ हो जाएगा। और रही, ये देखिए रे से रा, और बस यहाँ पर रहा था ना, यहाँ पर रही कर देना है, इस हे के नीचे ज़ेर मानकर छोटी ये जोड़ दी रही, और उसके बाद से थी, ये हो गया थी, ठीक है। तो वह चार दिनों से अस्पताल क्यों आ रही थी, कितना आसानी से लिख लिए। अब लास्ट ये सेंटेंस है, क्या वे लोग तुम्हारी बात सुन लिए थे, सवालिया जुमला है, क्या वे लोग तुम्हारी बात सुन लिए थे, लिखना होगा तो कैसे लिखेंगे। देखिए आधा क है तो आप भी आधा काफ लिखेंगे, आधा काफ से आधा क हो जाएगा, ये हो गया आधा काफ से आधा क। थोड़ा बहुत ज़्यादा दूर में लिख दी और नज़दीक ही लिखा जाएगा, इतना दूर में तो अट ही जाएगा, हाँ इतना दूर में आधा काफ से आधा क हो गया। या है, या को उर्दू में कहते हैं ये, इस ये से या हो गया और इसी ये में अलिफ जोड़ दीजिए तो या हो जाएगा। क्या वे, वे को इसी तरह से लिखा जाता है, इसको वह भी पढ़ सकते हैं और वे भी पढ़ सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं। तो क्या वे लोग, लोग, ये हो गया लोग, ठीक है। क्या वे लोग तुम्हारी, ते से त होता है, ठीक है, ते के ऊपर पेश मान लिए तो तू हो जाएगा, और म, म को मीम कहते हैं तो ये हो गया मीम से म, ते के ऊपर पेश मान लिए तो तू, छोटा वाला तू, और इस मीम से ये हो गया आधा म, ठीक है, तुम हो गया, ठीक है, तुम। और हा, हा को उर्दू में कहते हैं हे, तो ये देखिए एक मिनट रुक जाइए, ये हो गया हे, ये हो गया क्या हे, हे से हा, लेकिन यहाँ पर क्या है हा, इसी हे में अलिफ हम लोग जोड़ देंगे ऐसे, तो तुम और हे में अलिफ जोड़कर हा, तुम हा, और री, रे से ये हो गया है र, इसी रे के नीचे ज़ेर मानकर छोटी ये जोड़ देंगे तो ये हो जाएगा क्या री, तो तुम हा री, तुम्हारी। और बात, बे में अलिफ जुड़कर, बे में अलिफ जुड़कर, एक मिनट रुक जाइए, बे हो गया ये, बे पूरा इस तरह से लिखा जाता है, इसका आधा भाग मैं यहाँ पर लिख रही हूँ, तो थोड़ा मैं ये तिरछा जा रहा है, इसको सीधा कर दे रही हूँ। तुम्हारी, ठीक है, तुम्हारी, ठीक है, ये हो गया तुम्हारी। और बात लिखना था ना, तो देखिए ये हो गया बे, और इसी बे में अलिफ जोड़ दिए तो बे में अलिफ जुड़कर क्या हो गया बा, पहले बे था, बे से बा, बे में अलिफ जुड़ दिए तो बा, और त, त को उर्दू में कहते हैं ते, ते चिपका दीजिए ले जाकर लास्ट में, तो बे में अलिफ जुड़कर बा, ते से त, बात सुन, सीन से सौ, सीन से सौ हो गया, सीन के ऊपर पेश मान लेंगे तो छोटा वाला सू हो जाएगा, ठीक है। और ना, ये जो ना है ना, इस ना को लिखने के लिए यहाँ पर नून बना देंगे, ठीक है। सीन के ऊपर पेश मान लिए तो सू और नून से ना, तो सुन हो गया। और लिए, देखिए जिस तरह यहाँ पर गए लिखे थे ना, उसी तरह लास्ट में ये इसी तरह रहेगा। लिए यहाँ पर क्या लिए, तो लाम से ला हो गया, और इस लाम के नीचे ज़ेर मान लेंगे तो क्या ली नहीं पढ़ा जाएगा, क्योंकि इस लॉ में, इस लॉ में क्या है, कौन सा वाला ई की मात्रा है, छोटी वाली ई की मात्रा है, और छोटी वाली ई की मात्रा में बदलने के लिए सिर्फ नीचे ज़ेर लगा देते हैं, तो इस लाम से तो लॉ हो ही जा रहा है। इस लाम के नीचे ज़ेर मान लेंगे तो क्या इसको ली नहीं पढ़ा जाएगा? बिल्कुल पढ़ा जा सकता है, क्योंकि छोटी वाली ली है इसमें, तो ज़ेर मान लिए तो ली हो गया। और लास्ट में क्या है, ए है ना, तो इसमें बड़ी ए जोड़ दीजिए, तो ये हो गया ए। तो लिए, क्या वह लोग या फिर क्या वे लोग तुम्हारी बात सुन लिए, और लास्ट में क्या है थे, ऊपर बिंदु वाला है न, तो उस थे को कैसे लिखा जाता है, इस तरह से लिखा जाता है। तो बस आप लोग यहाँ पर भी उसी तरह थे लिख दीजिए, यहाँ पर क्वेश्चन मार्क, ठीक है। क्या वह लोग तुम्हारी बात सुन लिए थे, कितना आसानी से हम लोग इस सेंटेंस को लिख लिए। उसी तरह यहाँ पर देखिए, वह चार दिनों से अस्पताल क्यों आ रही थी, यहाँ पर क्वेश्चन मार्क रहेगा, यहाँ पर भी क्वेश्चन मार्क रहेगा, ठीक है। ये हो गया टोटल सेंटेंस, दस सेंटेंस था, इसमें दोनों मिक्स था, मतलब कि past_perfect_tense और past perfect continuous tense, दोनों टेंस से बने सेंटेंसेस इसमें मिक्स की थी मैं। I hope आप लोग को समझ में आ गया होगा। बस अब आप लोगों का होमवर्क यही है कि आप लोग इसी तरह से, जिस तरह मैं दस को दस यहाँ पर सेंटेंस लिखी थी हिंदी में और उसको उर्दू में लिख कर बताई, उसी तरह आप लोगों को भी क्या करना है, अपने कॉपी में दस सेंटेंस सबसे पहले हिंदी में लिखना है और फिर उसको उर्दू में लिख लिख कर प्रैक्टिस। तो चलिए आज के इस वीडियो को यहीं पर एंड करते हैं। अगले पार्ट का आप लोग वेट करें, बहुत जल्द अपलोड हो पाएगा, क्योंकि मेरी कोशिश अब यही है कि रेगुलर वीडियो अपलोड हो और बहुत जल्द ये सीरीज़ कंप्लीट हो जाए। अगले चालीसवां पार्ट में हम लोग फ्यूचर टेंस को पढ़ने वाले हैं, सिंपल फ्यूचर टेंस जिसके लास्ट में गा गे गी आएगा, वो कैसे लिखना है कैसे पढ़ना है वो अगले पार्ट में आप लोग को पता चलेगा। आज के इस वीडियो में फिलहाल इतना ही रहने देते हैं। आप लोग वीडियो को लाइक ज़रूर करें, जो कुछ भी मैं आप लोगों को समझाई हूँ आज के इस वीडियो में समझ में आया, वीडियो अच्छा लगा है तो लाइक ज़रूर करें, जितना ज़्यादा हो सके शेयर करें अपने पड़ोसी अपने दोस्तों के पास, जितने भी आप लोग के रिश्तेदार हैं चारों तरफ शेयर कर दें। मैं आप सभी लोगों के लिए इतना ज़्यादा एफर्ट डालती हूँ, इतना ज़्यादा एफर्ट मेहनत करती हूँ, आप लोग एक छोटा सा काम तो कर ही सकते हैं, वीडियो को लाइक कर दें और शेयर कर दें जितना ज़्यादा हो सके, दूसरों तक वीडियो पहुँचाने में फैलाने में आप अपना एक अहम योगदान दें, ठीक है। और अगर आप लोग चैनल पर नए नए आए हुए हैं, मेरे वीडियो को पहली बार देख रहे हैं तो चैनल को Subscribe करके नोटिफिकेशन बेल ज़रूर दबा लीजिएगा, ताकि जब भी वीडियो अपलोड हो नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुंचे। फिर मिलेंगे अगले वीडियो में अगले टॉपिक के साथ, तब तक के लिए जय हिंद और खुदा हाफिज़।